आलो स्टूडेंट्स, तो तो टोड़ेंगे लेसें नमबर सेवेन, सर्कल सर्कल सबको पता है, गोल, आकार को हम क्या बोलते हैं, सर्कल यह स्टूरी है एक ग्राइनमा की और उनकी जो एक बिथिया है मोहीनी उसकी ठीक है, ग्राइनमा की और एक छोटे बेबी की तो दोनो एक दिन की बाते, दोनो बैठे हुए थे एक साथ ग्राइनमा जो एक सर्कल बनाया, आप देख रहे हैं आपे पिच्चर में भी तो ग्राइनमा जो जो जाता है ड्रॉ का, उन्होंने एक सर्कल बनाया Can you draw a circle मोहिनी? तो ग्राइनमा ने मोहिनी से कुछिन पूछा, क्या तुम सर्कल ड्रॉ कर सकती हो? Yes, I can. मोहिनी ने क्या अंसर दिया? हाँ, मैं कर सकती हूँ. सून मोहिनी, ज्यू बन. जल्दी से फिर मोहिनी ने एक सर्कल बनाया. Now, I will draw a ball. अब क्या बोला? अब मैं ball बनाऊंगी. Grandmother drew three lines on the circle. और उसी सर्कल में Grandmother ने three lines ड्रॉ कर दी. तो वो ball जैसे लगने लगी. हम सर्कल को अलग-अलग टाइप से अलग-अलग रूप दे सकते हैं. उसको अलग-अलग टाइप से हम उसको ड्रॉ भी कर सकते हैं. और बहुत सारे सर्कल से हम अलग-अलग टाइप की पिचिल्स भी बना सकते हैं. तो Grandmother ने उसी सर्कल में तीन लाइन ड्रॉ कर दी. तो वो ball जैसे लगने लगी. मोहिनी drew three lines on her circle. मोहिनी ने भी Grandmother जैसे तीन लाइन ड्रॉ करी सर्कल में. It really look like a ball. मोहिनी ने क्या बोला? अरे ये तो सच्छी मुच्छी में ball जैसे लग रही है. Now, let's draw a balloon. अब Grandmother ने बोला कि क्या करेंगे? हम balloon draw करेंगे. Grandmother added a zig-zag line to the circle. Grandmother ने उसी circle में zig-zag. Zig-zag मतलग? इस line को हम zig-zag बोलते हैं. उपर नीचे उपर नीचे जो line होती है. So zig-zag line to the circle. Oh, it really looks like a balloon. तो मोहिनी ने बोला कि अरे वाँ. ये तो सच्छी मुच्छी में balloon लग रहा है. तो मोहिनी च्लाप्ट with joy. मोहिनी खुशी के मारे clapping करने लगी. हम भी जब happy होते हैं, तो हम क्या करते हैं? मोहिनी ने बहुत सारे circle ड्रॉप किये. बड़े चोटे लाल कलर के, नीले कलर के, हरे कलर के और पीले कलर के. She also added zig-zag lines to these. उसने उसमें zig-zag lines भी ड्रॉप करी. मतलब जो lines systematic तरीके से हम खीशते हैं, उसको zig-zag नहीं बोलते हैं. या तो मैम ने आपको बताया, यहाँ पर ऐसे वाले, या ऐसे, ऐसे, कहीं से भी, इदर उदर से जो भी जा रही है ये line, उसको हम zig-zag बोलते हैं. अब उसने बहुत सारी बलून्स ड्रॉप कर लिया और बहुत हापी थी. अब उसके ग्रैनमा ने बोला कि क्या तुम सर्कल से कुछ और, something else मतलब कुछ और भी ड्रॉप कर सकती हो? Yes, said Mohini. Mohini ने बोला हाँ, मैं कर सकती हूँ. She drew a wheel. फिर उसने सर्कल से क्या-क्या ड्रॉप किया? She drew a wheel, a moon, a sun, a rabbit and her own face. उसने सर्कल से एक wheel ड्रॉप किया, पैया, एक moon ड्रॉप किया, याने की चंदा मामा, एक sun ड्रॉप किया, एक rabbit ड्रॉप किया और अपना खुद का face. जब हम अब face बनाते हैं तो पहले हम सर्कल बनाते हैं न बिटा? तो उसने यह सारी चीज़े और भी बहुत सारी चीज़े आप सर्कल से ड्रॉप कर सकते हो. सोचो, यह लेसन पढ़ो और फिर सोचके और भी सर्कल से आप एक picture बनाओ जो की बहुत interesting हो. आपका creation हो हो. ठीक है? So, read this lesson again and again and learn all the unfamiliar words. This is very interesting lesson and listen this chapter again and again. So, all the unfamiliar words will clear to you. Thank you.